हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा कि लोक सेवा आयोग जो बहुत चर्चित वैकेंसी LT ग्रेड की, उसका जो वेरिफिकेशन का कार्य ग्यारह छः दो हज़ार उन्नीस से यानी मतलब ग्यारह जून से शुरू होने जा रहा था, वह पूर्ण रूप से आयोग ने नोटिस जारी करके उसे रद्द कर दिया, उसे रद्द कर दिया। ये न्यूज़ आप लोग को मिल गई होगी। मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, सर आगे LT ग्रेड के एग्ज़ाम में अब क्या होगा, वेरिफिकेशन चालू होगा या भर्ती रद्द होगी कि या इसी पे रिजल्ट जारी होंगे। आप इन्हीं सारे प्रश्नों पे आज की वीडियो रहेगी और आपके मैं कोशिश करूंगा कि जो हमारे ऑथेंटिक जानकारी हमें मिली है मैं उसे आपके सामने रख सकूं। अंत तक वीडियो देखिए, आपके सारे सवालों का जवाब आपको मिल जाएंगे। आइए शुरू करते हैं। जैसा कि कल कल की नोटिफिकेशन में लोक सेवा आयोग ने, लोक सेवा आयोग के सचिव जो हैं, सचिव महोदय जो हैं, सचिव महोदय के ने ये नोटिस जारी कर दी कि जो LT ग्रेड के एग्ज़ाम का वेरिफिकेशन कार्य है वह अपरिहार्य कारणों से, यह विज्ञापन है आपको आयोग की साइट पर मिल जाएगा और आप लोग को भी सोशल मीडिया के माध्यम से पहुँचे गया होगा। तो यथावत स्थगित कर दी जा रही है। उक्त के संबंध में अग्रेतर कार्यक्रम की सूचना बाद में यथासमय प्रकाशित की जाएगी। यानी जैसे कि अभी बहुत चर्चित विवाद लोक सेवा आयोग LT ग्रेड के एग्ज़ाम को लेकर फंस गया है, क्योंकि इस एग्ज़ाम में हमारी परीक्षा नियंत्रक अंजू कटियार जी जेल जा चुकी हैं और इसमें बहुत बड़े पैमाने पर धांधली के कहीं ना कहीं सबूत मिले हैं और उनकी जमानत याचिका भी खारिज कर दी गई उन सबूतों को देखते हुए। इस विज्ञापन को पूर्ण रूप से आयोग ने रिजल्ट देना जैसे इस विज्ञापन में चालू किया, करीब करीब तेरह सौ तिरालीस बच्चों का रिजल्ट उन्होंने जारी कर दिया था। तेरह सौ तिरालीस बच्चों के रिजल्ट में जैसे कि हम बताएं, तेरह सौ तिरालीस बच्चों के रिजल्ट का वेरिफिकेशन ग्यारह जून से होने वाला था। अब बच्चों के मन में कहीं ना कहीं ये तो था ही कि दस तारीख को आयोग कुछ बड़ा फैसला ले सकता है और और स्टूडेंटों में दो ग्रुप बन गए। एक ग्रुप चाहता है कि रिजल्ट आए और दूसरा ग्रुप आंदोलन कर रहा है कि परीक्षा रद्द हो और यह परीक्षा निष्पक्ष ढंग से दोबारा कराई जाए। ये तो कंफर्म है कि परीक्षा में कहीं ना कहीं किसी भी स्तर पे कुछ गड़बड़ी हुई है, कुछ गड़बड़ी हुई है, या तभी तो पेपर लीक का मामला सामने आया और हमारे जो परीक्षा नियंत्रक थे वो जेल गई। तो इस मामले में विद्यार्थियों के बीच में दो ग्रुप बन गए हैं जो आंदोलन कर रहे हैं। कल ही विक्की खान और उसके सपोर्टर पहुंच गए थे रिजल्ट घोषित करवाने को लेके।
कि गेट पे आंदोलन किए, लेकिन उनका आंदोलन का कोई भी परिणाम नहीं आया। और जो लोग चाहते थे, आंदोलन कर रहे थे कि 11 जून से क्या हो, वेरिफिकेशन का कार्य चले 11 जून से, लेकिन आयोग ने नोटिस जारी करके उस कार्यक्रम को वहीं स्थगित कर दिया। और आप लोग को एक चीज़ क्लियर कर दूं कि आज के पेपरों में भी जो देखें आप, LT grade भर्ती को लेकर बहुत सारी सूचनाएं हैं। LT grade भर्ती चयनितों का सत्यापन स्थगित कर दिया गया, बाकी विषयों के रिजल्ट पर भी संकट। संकट इस सेंस में कहा जा सकता है कि जैसा कि तेरह सौ तिरालीस तो रिजल्ट आ चुके हैं पोस्टों पे, अब बाकी जो बड़े विषय हैं जैसे हिंदी हुआ, संस्कृत हुआ, हिंदी, संस्कृत और सोशल एसएसटी हो गया, इन सब सब्जेक्टों बहुत ज़्यादा लड़ गए हैं। और हिंदी और एसएसटी एक विवादित विषय है क्योंकि इसी दो विषय के पेपर मिले थे, जबकि तीस क्वेश्चन कॉमन थे। ये तो हम कह नहीं सकते कि पेपर आउट हुआ तो एग्जाम कैंसिल ही हो, लेकिन ये तो संपूर्ण रूप से आयोग निर्धारित करेगा कि एग्जाम को कैंसिल करना है कि नहीं करना है। अब देखिए जो रिजल्ट की जो बात हो रही है, हमारा जो मेन मुद्दा है कि अब कब होगा दोबारा वेरिफिकेशन। तो देखिए जैसा कि यह रिजल्ट है, मैं आप लोगों को निष्पक्ष बात यूपी की बता दूं, जैसा मेरी जानकारी मुझे मिली है, कोर्ट अभी बंद चल रहा है। जैसे ही कोर्ट पर खुलेगा, LT grade परीक्षा पे हजारों रीट पड़ेंगी इस एग्ज़ाम को कैंसिल कराने को लेके, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो एसआईटी गठन की बात की गई इस पर वेरिफिकेशन की, और जो इस पर सबूत मिले हैं पेपर लीक के, वो हंड्रेड परसेंट सही हैं। कि पेपर किसी न किसी लेवल पे, चाहे वो पचास लोग को मिला हो चाहे इक्कीस लोग को मिला हो, आउट हुआ है, पेपर आउट हुआ है, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो इसको लेके लड़के कोर्ट जाएंगे और यह भर्ती लंबे समय तक फंस सकती है, क्योंकि यह जो विज्ञापन दो हज़ार अठारह में आया तो लग रहा था कि दो से तीन महीने में यह क्लियर हो जाएगा, लेकिन यह दो हज़ार उन्नीस भी छः महीने बीत गए, लेकिन अभी भी आसार नहीं है कि रिजल्ट दे पाए आयोग। और कार्य अतिरिक्त जो परीक्षा अंजू कटियार परीक्षा नियंत्रक थी वो तो है ही नहीं, अब उनके स्थान पे अतिरिक्त कार्यभार दे दिया गया है परीक्षा नियंत्रक का। और कल ही आयोग ने चार सब्जेक्टों के रिजल्ट, चार सब्जेक्ट मतलब चार अदर एग्जाम जो हुए थे, अन्य जो एग्जाम हुए थे उसके रिजल्ट दिए। तो इससे साबित है कि एग्जाम के रिजल्ट अब तो आएंगे ही आएंगे। लेकिन LT grade में क्या हुआ है, जो पुलिस ने है, जो पकड़ी है अंजू कटियार को, उन्होंने कहा है कि आप नोटिस जारी करके कि जब तक हमारा निरीक्षण कार्य पूरा नहीं हो जाएगा आप LT grade का परिणाम जारी मत करिए। तो इस बाबत आयोग जगदीश जगदीश जी ने जो सचिव हैं उन्होंने कल ही एक नोटिस जाला और भविष्य में जो रिजल्ट आने की प्रक्रिया है ये पूर्ण रूप से आयोग पर डिपेंड करेगी, ठीक। और दोबारा वेरिफिकेशन की डेट जो है, मानिए कि इस विवाद के ख़त्म करने के बाद ही वेरिफिकेशन आयोग कराएगा। अब देखिए अगला जो मुद्दा है क्या है, एल जो बहुत ज़्यादा कमेंट मिल रहे हैं, LT grade की परीक्षा क्या निरस्त होगी? अब इस निरस्त वाले मामले में देखिए, मैं तो पक्ष में नहीं हूँ कि परीक्षा निरस्त हो, क्योंकि कुछ लोगों के मामले में अगर कुछ लोगों को पेपर मिला है तो बाकी जो बच्चे जो अपनी ईमानदारी से पढ़े उनका क्या होगा, ठीक। एक पक्ष तो ये है और दूसरा पक्ष यह है कि पेपर तीस क्वेश्चन जो हैं इसके कॉमन बता रहे हैं कि जो जीएस के है, तो निगेटिव मार्किंग में तीस क्वेश्चन बहुत बड़ा फैक्टर रखता है। तो इस अगर नज़रिए को देखा जाए कि अगर अधिक लड़कों को पेपर मिला है तो इस परीक्षा को रद्द करना चाहिए और होनी भी चाहिए, ठीक। लेकिन अगर केवल पचास लोग को पेपर मिला है तो मैं चाहूँगा कि रिजल्ट आए, ठीक। ये तो जांच का विषय है। अब आगे बात करते हैं बाकी जो सब्जेक्ट, बाकी जो सब्जेक्ट हैं, बाकी सब्जेक्टों का रिजल्ट जल्द जारी होगा। अब देखिए एक तरफ इस सारे परिदृश्य बन गए, दूसरे तरफ क्या है, सचिव महोदय कह रहे हैं कि जैसे हम रिजल्ट दे रहे थे एलटी का, LT grade का जैसे हम रिजल्ट दे रहे थे, उसी क्रम में जो बाकी के सब्जेक्ट हैं उनका भी रिजल्ट जल्द ही जारी करेंगे। लेकिन जब तक प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती मुझे नहीं लगता कि रिजल्ट आएंगे। एक कंप्लीट न्यूज है। अगर आपकी कोई क्वेरीज हो, कोई क्वेश्चन हो, आप हमें comment box में कहिए, हम उस पर वीडियो बनाएंगे या उसका रिप्लाई वहीं करेंगे। और सारे कमेंटों को मैं रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। और अधिक से अधिक मैं चाहता हूँ कि आपके सारे कमेंटों का रिप्लाई दे दूँ, क्योंकि पहले चैनल छोटा था तो मैं सारे कमेंट का रिप्लाई दे देता था। अब चैनल धीरे धीरे बड़ा होने से कमेंट भी बहुत ज़्यादा आने लगे हैं। इसकी वजह से मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप लोग करिए, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा जिससे एक संपूर्ण रूप से एनालिसिस हो जाएगा और आपके सारे प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। और LT grade और टीचर वैकेंसी से इसी तरह जुड़े रहें और भविष्य में होने वाली सारी प्रक्रियाओं को समझने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, subscribe करें और शेयर करें, जैसे कि और बेल वाले आइकन को हिट कर दें, जैसे ही मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत उसमें उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। देखिए एक कंप्लीट एक एनालिसिस रिपोर्ट थी LT grade को लेके कि आगे भविष्य में क्या इस भर्ती को लेके क्या सरकार स्ट्रेटजी बनाएगी। अब ये तो भविष्य के गर्भ में ही है कि इस प्रक्रिया में क्या होने वाला है, ठीक। तो जैसे मुझे कोई और भी जानकारी न्यूज़ मिलती है आयोग के थ्रू तो मैं आपके सामने लेके आता रहूँगा। ओके, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Okay, thank.